एक बार इस मैप को देखिए, ये मैप दिखाता है कि 2011 सेंसिस के हिसाब से हर इंडियन स्टेट में कितने बिखारी हैं हर लाख लोगों के लिए और हम देख से थे कि कैसे बेंगॉल और असाम का नंबर सबसे जादा है और अगर हम पूरे इंडिया की बात करें तो हर एक लाख लोगों में करीब 33 बैगल्स या फिर बिखारी है तोटल नंबर की बात करें तो 2011 में करीब 4 लाख बिखारी थे पूरे देश में और इन बिखारियों की वरे से इंडियन गव्मेंट बहुत अजीब से कतम उठाती है। जैसे 5 साल पहले फॉर्मर युएस प्रेजिडेंट डॉनल्ड ट्रम्प की बेटी इवांका ट्रम्प हाइदरबाद आ रही थी। जिसकी वरे से हाइदरबाद पुलीस के सामने एक बड़ी प्रॉब्लम आ गई। क्योंकि उस शहर में हजारों बिखारी आपको मिल जाएंगे और पुलीस को जिम्मेदारी दी गए थी उनको हटाने की। और रातो रात हाइदरबाद पुलीस ने करीब 6,000 बिखारियों को सडकों से हटाकर या तो जेल में डाला या फिस शेल्टर में पर हम बैसे कई लोग जानते ही प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करेगी बलकि एक दिन के लिए आपके चश्में हटा जेगी ताकि आपको प्रॉब्लम दिखे ही ना कुछ लोग मांते कि इंडिया में बिखारी पन के ले में कारण है और गजोटों को किड्नाप करते हैं पर मजबूरन भीक मांगने के ले बोल देते हैं और यह सच नहीं है बिखारी पन के कई और कारण जो मैं आपको बचाना चाहतहूं इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं कि बिखारी पन का मतलब क्या होता है आप शाद बोलोगे कि बिखारी वो व्यक्ति हुआ जो पूरे समाज पर निर्बर रहता है अपनी जरूरते पूरी करने के लिए पर दूसरों के दान पर निर्बर रहना कोई नई चीज नहीं है हमारे देश में इनफाक्ट एंशिन टाइम्स में वैस्वत मनू वो अपनी राइटिंग में जो डाई हजार साल पुरानी थी चारिटी के बार में बात करते हैं वो कहते कि किसी भी राजा के लिए अनाथ और बुड़े लोगों की मदद करना बहुत जरूरी है चानक्या भी ऐसी ही चीज कहते हैं इंशिन इंडिया में आश्रम और गुरू पूल का भी कॉंसेप्ट था जहां स्टूडेंट्स अपने और अपने गुरू के लिए दान मांगते थे भ्रामण भीक्षा या फिर चारिटी पर निर्भर थे क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी संपत्ती त्याग दी थी जैनिजम जैसे रिलिजिन में भी आपको चारिटी या फिर दान का कॉंसेप्ट मिलेगा जैसे आपको जैन सादू और सादवी मिलेंगे जो एक सिंपल जिंदगी जीते हैं और दूसरे के दान पर निर्भर करते हैं जैनिजम में दान मांगना एक important moment होती है एक सादू या फिर सादवी के लिए क्योंकि ये एक rare occasion होता है जा वह दूसरे लोगों के contact में आते हैं इसी वरे से pre-colonial इंडिया में दूसरे लोगों के दान पर निर्भर रहना हमारे religion और social traditions का भाग माना जाते था और कई लोग का मानने की हमारी ऐसी सोच बतल गई अंग्रेजों के आने के बाद क्योंकि अंग्रेज ये मानने लग गए कि शहर में बिखारियों के आने की वरे से शहर की problems बढ़ जाएंगी जैसे 1879 में Times of India के article ने लिखा था कि ऐसे लोग शहर में बिमारिया फिला देंगे और इसी वरे से बिखारियों को शहर के बाहर भेजना होगा पर कुछ लोग कहते हैं कि अच्छली अंग्रेज सही से और हम बिखारी पन और दान के concepts को confuse कर रहे हैं लोग कहते हैं कि इंडिया में जो लोग दान पर निर्भर करते हैं वो सादू-सादवी बनें क्योंकि वो spiritual होना चाहते हैं इसलिए उन लोगों को दान देना हमारा धार में कर्तव्य माना जाता है जबकि जो बिखारी पन है वो एक social problem है वो लोग कोई spiritual चीज नहीं कर रहे हैं इसलिए लोग कहते हैं कि ऐसे लोग हमारे समाज पर एक बोज है वही दूसरे लोग कहते हैं अब चाहे वो contribute ना कर रहे हो हमारे समाज में पर हमारा कर्तव्य है कि कम से कम उनकी basic जरूरते पूरी होए अब चाहे लास 50 सालों में इंडिया में बहुत development आई हो पर unfortunately एक बिखारी की जिंदगी जादा बदली नहीं है जैसे दो examples लेते हैं एक कॉलकता से 1977 और दूसरा दिल्ली से 2016 ये examples आपको पताएंगे कि इंडिया तो बहुत develop हुआ है और कई लोगों की जिंदगी में बिल्कुल बदलावनी है जैसे इस 40 साल कुरानी research ने दिखाया कि कैसे कॉलकता के काली घट एरिया में आपको कई बिखारी मिल जाते काली टेंपल रोड के पास और ये बिखारी टेंपल की टाइमिंग के साथ चलते यैसे मंदिर में दर्शन करने आये लोग बढ़ते उसी साबसे बिखारीों की संक्या भी अगर उनको दुपैट तक कोई खाना ना मिलता तो वो किसी ना किसी तरह खाने बनाने की कोशिश करते इस रिसर्च ने दिखा कि कैसे उनके पास मट्टी के बढ़तन थे अलूमिनियम प्लेट ग्लास बॉटल्स और पुराने बढ़तन भीक मांगने के लिए पर अब 2016 की बात करते हैं 60 साल की सावत्तरी सिंग प्राचीन हनुमान मंदर के बाहर भीक मांगती थी वो disabled है और जादे चल नहीं सकती वो कहती है कि उनका बेटा डेली लेबरर की तरह काम करता है वहीं वो मंदर के पास भीक मांगती हैं हर दिन उनको करीब 20 रुपे ही मिलते हैं पर मंगलवार के दिन जब कई लोग हनुमान जी की पूजा करने आते हैं तब उनकी इंकम 500 रुपे हो जाती है अब ये बस दो एक्जाम्पल्स से दो एक्जाम्पल्स के जरीए आप पूरी कहानी नहीं समझ पाओगे पर ये हमें बताते हैं कि हमारे समाज में कुछ लोग की सिचुएशन 40-50 साल में बिल्कुल नहीं बजली तो अब सवाल यह है कि इंडिया में लोग बिखारी बनते क्यूं है इसके मेंली तीन कारण है पहला बहुत अब्वियस है गरीबी और बेरोजगारी दिल्ली हाइकोर्ट में एक बार कहा था कि कोई भी भीक मजबूरी के लिए ही मांगता है एक ऐसा देश जा सरकार किसे वो खाना या फिर रोजगार नहीं देगी तो उस देश में भीक मांगना कैसे गुना हो सकता है अब ऐसे इंवारिमेंट में जा गवर्मेंट लोगों की मदद नहीं कर पाती उस जगे दूसरी लोग मदद करने की कोशिश करते है कैसे लोकल मंदर और कुछ लोग कहते कि जो लोकल सपोर्ट सिस्टम होता था पहले अब वो नहीं है इसी वरी से जब लोगों को गाओं में मदद नहीं मिलती वो शेहर आ जाते है दिल्ली पर हुई एक चड़ी के साप से शेहर के 67% बिखारी दिल्ली के बहार से आये थे टैलिंगाना की एक चड़ी ने दिखाया कि 70% बिखारी किसान थे जिनके पास जमीन आई थी और जिन पर कर्ण का दबाओ बढ़ते जा रहा था इसी वरी से वो शेहर में आये थे एक जॉब ढूडने के लिए शेहर में आकर कुछ लोग खुदाई का काम करते हैं कुछ नौकर या फिर कूली बन जाते हैं और जिनको कुछ नहीं मिलता वो बिखारी बन जाते हैं सोशल अक्टिविस्ट हर्ष मंदर ने कहा कि 95% बिखारी सिंगल विमेन होती है जिनका परिवार उनको भार फेक देता है बच्चे होते हैं जो अपनी भूग की वरे से घर छोड़ देते हैं या फिर वाइलिन पेरेंट से बच कर घर छोड़ देते हैं फिर 11 से 70 साल की महिला पूने में भीक मांगने लग गई क्योंकि उनका बस बेटा ही पूरे परिवार में काम कर सकता था और इस बेटी की इंकम परिवार के 6 लोगों को सपोर्ट नहीं कर सकते थी एक स्टड़ी ने दिखाया कि 80% बिखारी भीक मांगना छोड़ देंगे अगर उनको पैसे कमाने का उपाय बताया जाए हमें लगता है कि वो लोग जो बिखारी होते हैं वो फुल टाइम बिखारी होते हैं पर ऐसा नहीं है कई लोग कुछ काम कर रहे होते हैं पर उस काम से उनको इतना पैसा नहीं मिलता जिससे वो अपनी रोजी रोटी कमा सके इसी वरे से उनको भीक भी मांगनी परती है कई लोग construction project में काम करते हैं factory में सडकों पर समान बेशते हैं कूड़ा उठाते हैं या फिर रिक्षे चलाते हैं, पर unfortunately COVID के बाद ये situation और बिगड़ गई, एक अनुमान के साब से दिली के करीब आदे बिखारी ने भीक मांगना पिछले दो सालों में इस्टार्ट किया जब उनकी जॉब चली गई, दिली में एक आदमी के पास थो MBA डिग्री थी, पर COVID में उनक की जॉब चली गई और वो इतने डिप्रेस हो गए कि उन्होंने अपनी जान लेने की कोशिश करी, उनके पडोसियों ने उनको बचाया और एक अस्पताल में भढ़ती कर दिया, पर उनके पस अस्पताल के खडचे के पैसे नहीं थे, जिस वज़े से उनको अस्पताल से जो आपको बताता है कि पैंडमिक के बाद कौन से सेक्टर हैं जहां जोब्स क्रीट हो रही हैं और आपको प्राक्टिकल टिप्स भी दी जाएंगे एक जॉब ढूडने के लिए और यह आपको सारी इंफिर्मेशन मिल जाएगी बस देड़ घंटे में, इसके अलावा रुपीज का यानि कि हर दिन के बस एक रुपए और अगर आप मोहग 50 कूपन को यूज करोगे तो आपको 50% डिसकाउंट भी मिलेगा और यह डिसकाउंट कोड पहले बस 200 यूजर्स के लिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक क्या आपको डाउनलोड कीजिए अब आते ह गरीबी के अलावा दूसरा कारण है disability. NCR में करी 30% दिखारी disabled थे क्योंकि unfortunately हमारे देश में यह माना जाता है कि अगर कोई disabled है तो वो काम करने के लिए लायक नहीं है. उनको education या फिर training मिलना मुश्किल हो जाता है. कई बार उनके लिए special education courses नहीं होते और उसके लावा उनक गर्मेंट की तरफ से कुछ support ही नहीं है disabled लोगों के लिए. वो कहते हैं वो काम करना चाहते हैं पर उनके लिए बहुत मुश्किल बना दिया काम करना. Thai governments ने वादा किया कि वो एक disability pension देंगी disabled लोगों को. पर इंडियन सरकार के साथ इतनी मारपीट करनी पड़ती है अपने हग को जीतने के लिए. जिस वज़े से लोगों के पास कोई और option बचता ही नहीं है. जैसे यूसफ मुंबई से हैं और महराश्रा में एक यूनिवरस्टी से उन्होंने graduation करी थी arts और craft में. वो इंडिया gate के पास sketches बनाते थे tourist के लिए. पर उनका एक accident हो गया जिस वज़े से अब क्योंकि सरकार से कोई support नहीं मिला उनके पास बस एक ही रासा बचा भीक मांगने का और आज वो दिल्ली के नहरू enclave metro station के पास भीक मांगते हैं. कुछ लोग दावा लगाते कि कुछ बिखारी जानमूच के disabled हो जाते हैं और फिर disabled होने की acting करते हैं भीक मांगने के evidence से दिखाने के लिए कि सब लोग ये चीज नहीं करते हैं जैसे बाल किशन जो एक 45-year-old former soldier है वो कहते कि कोई भी अपनी body को काटे गानी बस भीक मांगने के लिए गोल्टा कहते हैं कि उनको शरम आती है कि उनको भीक मांगनी पड़ रही है अपनी income के लिए फिर तीसरा का मांगते हैं जैसे Hinduism में दान करना especially श्राद या फिर marriage ceremony के दौरान एक आम बात है बुद्धिजम में भी कई लोग दूसरे के दान पर रहते हैं और जहां इसलाम में formally भीक मांगना allowed नहीं है पर इसलाम में कई चीज़ हैं जिस वर इसे लोग भीक मांगते हैं जैसे जाकत का concept जो कहता है कि लोगों को अपनी 0.5% संपत्ती दोनेट कर दीनी चाहिए और इसी कारण की वरे से आपको कई बिखारी मिलेंगे मंदर या फिर मस्जिदों के पास इसे सफा तली जो ओरिजिनल ही है उत्तर परदेश के गोरकपुर से वो कहते हैं कि वो काम नहीं कर पाए क् उनको पोली हो गया था इसी वरे से वो पूने के कौसरबाग मस्जिद के पास भीक मांगने लग गए वो कहते हैं कि इस चीज की वरे से उनको अच्छी खासी इंकम मिल गए इससे वो अपना भाड़ा भी पूरा कर पाए अपने बीवी बच्चों की धिगबाल भी कर पाए पर अपने फैमली को गोरखपुर में पैसे भी बेच पाए अनिल पाटल जो एक सीनियर इंस्पेक्टर थे उन्होंने का कि ये भीक मांगना तब कुछ लोग ले बिजनिस बन गया है भीक मांगना इस्पेशली बढ़ जाता है रमजान के दौरान और वो कहते हैं ऐसे इस प्रावल्म सॉल्ब नहीं होगी जिस वरिसे दिली हाइकोट और बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस लोग को कैंसल करती है इस लोग में एक और प्रॉड़म थी कि इसलोग के साब से बेघर लोग और बिखारी लोग एक समान थे पर कई लोग वोते हैं जो भीक नहीं मा पड़ता है तो इस problem को solve करने के लिए सरकार के लिए बहुत जरूरी है समझना कि problem create कैसे हुई social activist मोहमद तारीक कहते है कि ये problem को solve करने के लिए हमें ये समझना होगा कि जब कोई भीक मागना start कर देता है तो उनके लिए वापस समाज में जाना बहुत मुश्किल हो जाता है पर कुछ गवर्मेंट्स इस चीज को change करने की कोशिश कर रही है जैसे राजस्तान गवर्मेंट्स जिन्होंने एक rehabilitation program start किया है ताकि पहले जैपूर में और फिर पूरे राजस्तान में ये problem solve हो सके इस चीज में दो steps हैं पहला है कि हम उनकी basic जरूरतों को पूरा करें जैसे उनको लेक shelter बनाया जहाँ वो ना सकें सो सकें और उनकी health monitor की जाए फिर वो लोग जो काम करने लायक है उनको training दी जाए ताकि वो एक job कर सकें जैसे राजस्तान सरकार उनको चार महीने की training दे रही है ताकि वो electrician plumber या फिर security guard बन पाए यह program recently launch हुए तो हमें पता नहीं कि इतना successful होगा पर कम से कम काम तो करा जा रहा है इस problem को solve कर निकले अगर आगर आपकी मन में सवाल है कि next time जब आप किसी बिखारी से मिलो तो क्या आपको उनको पैसे देने चीए या फिर नहीं honestly मेरे पास इसका कोई अच्छा जवाब नहीं है मैंने इस चीज के बार में बहुत सोचा जैसे मैं दिली से हूँ और इस वीडियो से पहले मैंने बहुत रैली पैसा दिया होगा को माया अंधे को आंक्त दे ये आरती में बोला जा रहा है पर ये जिम्मदारी है किसकी भगवान की हमारी या फिर हमारी सरकार की आपको क्या लगता है अगर आप इधर तक आ गए और आपको हमारा कॉंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए जिसे हम अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो आपको ये विडियो भी अच्छा लगेगा जा हम बात करते हैं इंडिन सुसाइटी की एक और यूनीक चीज़ के बारे में वो है यूपी और बिहार की डांस गर्ल्स के बारे में अब यूट्यूब ने इस विडियो को एज पूलना link description में